कांग्रेस नेता जीतू पटवारी ने खजुराहो में samajwadi party की प्रत्याशी meera yadav का नामांकन खारिज होने पर भोपाल में प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए BJP और कलेक्टर पर बड़ा हमला बोला है। सुनिए क्या बोले।
ऐसा है कि ये फॉरवर्ड ब्लॉक के प्रत्याशी है आदरणीय आर बी प्रजापति जी, ये मेरे से मिलने आए थे। इन्होंने कहा कि मुझे अलग-अलग तरीके से कुछ बातें मैं पब्लिक डोमेन में ला सकता हूँ, कुछ बातें नहीं ला सकता हूँ, पर मेरे पे दबाव है कि फॉर्म मैं निकाल लूँ। मैंने इसकी शिकायत निर्वाचन आयोग, नेशनल निर्वाचन, राज्य निर्वाचन आयोग को की है, उसकी कापी भी मुझे दी है, ये कापी आप सब देख लें। उसके बाद ये Madhya Pradesh के जंग बहादुर गिल, Madhya Pradesh के अध्यक्ष हैं ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक के, उन्होंने भी निर्वाचन आयोग को जो शिकायतें दी कि ये गिल साहब आदरणीय स्वतंत्रता संग्राम सेनानी परिवार से है, इन्होंने भी वो कापियाँ भी शिकायत में यही कि हमारे प्रत्याशी को डराया धमकाया और प्रलोभन दिए जा रहे हैं। दो दिन पहले samajwadi party के प्रत्याशी का नामांकन निरस्त कर दिया। जो लोग ये कहते हैं अब की बार चार सौ पार, मतलब उनकी नीति और नियत समझ में आ रही है कि किस जो सरपंच के चुनाव में हरकतें होती है, जो पंच के चुनाव में हरकतें होती है, जो छोटापन होता है, जो राजनीतिक मर्यादाएं तार तार की जाती है, वो अब देश के सबसे बड़ी पंचायत लोकसभा के चुनाव में करने लगे। किस तरीके से पर्चा निरस्त करवाया गया, कलेक्टर नौकर के रूप में काम करने लगा, BJP के कार्यकर्ता के रूप में काम करने लगा, वो कानूनी प्रक्रिया है, उसकी लड़ाई लड़ी जाएगी। पर जो बचे हुए प्रत्याशी हैं उनको डराया धमकाया जा रहा है। अभी मुझे बातचीत में ये बात पता लगी कि जितने और प्रत्याशी हैं उनको सबको किसी का अपहरण कर लिया गया है, किसी को भूमिगत कर दिया गया है, कोई ज़मीन पे नहीं घूम सकता है, पब्लिक डोमेन में नहीं आ सकता, मीडिया में नहीं आ सकता है। अगर ये बात गलत है तो मैं भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देता हूँ कि जो प्रत्याशी हैं अभी बचे हुए, वो आज पब्लिक डोमेन में नहीं है तो वो कहाँ हैं? वो मीडिया के सामने नहीं है तो कहाँ हैं? क्या BJP के जो अध्यक्ष हैं वो बिहारी स्टाइल में, या मैं माफ़ करें जो फिल्मों में हम देखते हैं उस स्टाइल में चुनाव लड़ना चाहते हैं कि अपहरण कर लो, पैसे से खरीद लो, डरा लो, धमका लो, अलग-अलग तरह की प्रशासनिक यातनाएं दे दो और कैसे भी सबके फॉर्म निरस्त करवा लो और फिर मैं चुनाव जीत के आ जाऊं।
नीचे तो करो माइक यार।
क्या भारतीय जनता पार्टी का देश के प्रधानमंत्री आज, आज आ रहे हैं जबलपुर, इस तरह का देश बनाना चाहते हैं आप? इस तरह, तरह का नया भारत चाहिए था? ये तीनों पत्र मुझे सम्मानित एक प्रत्याशी ने दिए हैं फॉरवर्ड ब्लॉक के, जिन्होंने उनने शिकायत की, आरोप लगाए कि मुझे प्रलोभन भी दिया गया और अलग-अलग बातों से कह गए कि आप पार्टी में आ जाओ, फॉर्म निकाल लो, प्रत्याशी के समर्थन में आ जाओ। क्या इस तरह की लोकतांत्रिक मर्यादा है? ये BJP के सामने सवाल खड़ा होता है। अगर मेरा आरोप है एक भी प्रत्याशी ने फॉर्म निकाला और एक भी प्रत्याशी जो जमीन पे दिख नहीं रहा है, पब्लिक डोमेन में दिख नहीं रहा है, चुनाव लड़ने वाला घर में नहीं बैठता है, भूमिगत नहीं होता है, पब्लिक में रहता है। अगर नहीं हो रहा है तो BJP उन लोगों को किस तरीके की तानाशाही पूर्ण रवैये से, गुंडागिर्दी से, अपहरण करके, भूमिगत डरा के, धमका के इस तरह का चुनाव जीतना चाहती है। तो इस तरीके से अब की बार 400 पार होंगे, ये हमारा आरोप है। और मैं प्रशासन से, खासकर निर्वाचन आयोग से मांग करता हूं कि प्रत्याशियों को सुरक्षा दी जाए, खासकर खजुराहो के जितने प्रत्याशी बचे हैं उनको सुरक्षा दी जाए और उनको जो उनके साथ एक तरह से तानाशाही पूर्ण रवैया अपनाया जा रहा है उसकी उनकी रक्षा की जाए। अगर निर्वाचन आयोग ये नहीं करता है तो जैसे निर्वाचन आयोग पे पक्षपातपूर्ण आरोप लग रहे हैं वो सही साबित होंगे। मैं फिर से आदरणीय बहादुर सिंह जी को भी सुरक्षा दी जाए, प्रजापति जी को भी सुरक्षा दी जाए और बाकी लोगों को भी सुरक्षा दी जाए। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो निर्वाचन आयोग भी कठपुतली के रूप में काम कर रहा है, ये एहसास फिर से एक बार होगा। धन्यवाद।
क्या लगता है भारतीय जनता पार्टी सर?
जीतू पटवारी ने कहा कि जिला निर्वाचन अधिकारी और कलेक्टर तीन घंटे तक कुर्सी पर ही नहीं आया। उन्होंने कहा कि उनके फोन और मैसेज का भी पटवारी ने कोई जवाब नहीं दिया। पटवारी ने कहा कि उनकी मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी से बात हुई। उन्होंने कहा कि जिला निर्वाचन अधिकारी गलती सुधरवा सकते हैं। पटवारी ने आरोप लगाया कि वह तीन घंटे तक कुर्सी पर ही नहीं बैठे ताकि गलती न सुधारी जा सके, जबकि सपा प्रत्याशी उनके कक्ष में ही बैठी रहीं। पटवारी ने कहा कि जिला निर्वाचन अधिकारी ने जो संविधान की शपथ ली उसको भी नहीं निभा पा रहे। वह इस तरह के कुकृत्य करके बचने के लिए गलत बातें फैला रहे हैं। यही तो लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई है। पटवारी ने कहा कि इंडिया गठबंधन आम जनता के अधिकारों की रक्षा के लिए बना है। पटवारी ने कहा कि कांग्रेस के कार्यकर्ता बड़ी संख्या में भाजपा में शामिल हुए। उनके नेता यह माहौल मनाने में लगे हैं ताकि जनता में कांग्रेस के खिलाफ माहौल बने। उन्होंने भाजपा पर झूठे दावे करने का आरोप लगाया। साथ ही कहा कि जहां 500 लोग खड़े नहीं हो सकते, वहां हजारों लोगों को भाजपा की सदस्यता दिलाई जा रही है। पटवारी ने कहा कि अब तक 350 लोग ही भाजपा में शामिल हुए हैं। उन्होंने कहा कि खदाने और अपने व्यक्तिगत हित वाले लोग कांग्रेस छोड़ भाजपा में शामिल हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो कांग्रेस के नहीं हुए वे लोग भाजपा के क्या होंगे। पटवारी ने कहा कि कार्यकर्ता का जाने का दुख होता है, उनको मनाने का प्रयास भी करते हैं। भाजपा झूठ बोलने का रिकॉर्ड बनाएगी।